मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट है आपके सामने लाए हैं, जो कि जीडी कांस्टेबल की, SSC जीडी कांस्टेबल की जो भर्ती है, जो आपको पता है कि इसमें बहुत ज़्यादा चालीस हज़ार प्लस वैकेंसी हैं और इसका जो डेट आया था दोस्तों, अनाउंस हुआ था, उसके बाद कह लीजिए यह टलता चला गया, टलता चला गया। हम आपको एक बताएंगे मेथड या फिर कह लीजिए एक तरह से एक ट्रिक बताएंगे आपको, जो कि बच्चे मान लीजिए कि तेईस साल इसमें एज मांगा हुआ है, तेईस साल मैक्सिमम एज मांगा हुआ है, तो जो बच्चों का बाईस साल नौ महीने हो, बाईस साल दस महीने होगा, बाईस साल ग्यारह महीने है, उनके लिए खुशखबरी है दोस्तों। वह क्या कर सकते हैं, मतलब कि इसमें कह लीजिए कि एक तरह से यहाँ पे गवर्नमेंट को यह बताया गया है कि जो बच्चों का तीन महीने से, क्योंकि ये टल रहा है भर्ती, तीन महीने से चार महीने से टल रहा है, और पहली बात है कि लेट भी हुआ है। दो हज़ार अठारह वाली जो भर्ती थी वो अभी लेट हुआ है, उसमें सिलेक्शन लेट दिया गया है कोरोना के कारण। तो जो बच्चे हैं उनको, उनका यही कहना है कि सर इसमें जो आपका जो एज है, एज रिलैक्सेशन है, थोड़ा सा दिया जाए, छूट दिया जाए। तो बस उसी पे यह बातें कही गई हैं दोस्तों। इसमें देखिए क्या क्या बातें कही गई हैं, हम आपको सब कुछ बताते हैं, आप लास्ट तक बने रहेंगे। कोरोना के घटते मामलों के कारण उम्मीद की जा रही है कि SSC जीडी कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन बहुत जल्द जारी हो सकता है, मतलब कि हो सकता है, और आप फॉर्म भी भरने लगेंगे। लेकिन SSC जीडी कांस्टेबल भर्ती के नोटिफिकेशन के इंतजार के बीच उम्मीदवार इसकी आयु सीमा बढ़ाने की मांग करने लगे हैं। उम्मीदवारों का कहना है कि नोटिफिकेशन मार्च में जारी होने वाला था, लेकिन इसके बाद तीन महीनों के बाद, यानी कि तीन महीनों के दौरान इसे दो बार स्थगित कर दिया कर दिया गया। और मतलब आप लोग समझ ही रहे हैं किस कारण से किया गया। इस अवधि में हजारों उम्मीदवार ऐसे हैं जिनकी आयु अधिकतम सीमा तेईस वर्ष के पार हो गई है। अब इन उम्मीदवारों को चिंता है कि SSC जीडी कांस्टेबल भर्ती के लिए आवेदन योग्य होंगे या फिर नहीं। और इसके अलावा कुछ अभ्यर्थियों का कहना है कि पिछले सालों की जीडीपी मतलब सॉरी जीडी कांस्टेबल भर्ती के रिजल्ट बहुत देरी से आए। आपको पता है दोस्तों बहुत देर आए कोविड नाइन्टीन के कारण, जिसमें कि फिजिकल वगैरह भी बहुत ज़्यादा लेट हुआ, और इस वजह से भी बच्चे मांग कर रहे हैं कि इसमें क्या होगा, बढ़ाया जाना चाहिए। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि जब पिछली जो और वैकेंसी आ रही है, जब उसमें आयु सीमा नहीं बढ़ रही है, तो हो सकता है इसमें भी ना बढ़े। लेकिन दोस्तों चांस हैं, आप लोग चांस हैं, और आप लोग थोड़ा सा ट्वीट वगैरह करते रहें जिससे कि यह चीज़ें हो सकें और आप आराम से इस फॉर्म को फिलअप कर सकें। अगर आपका थोड़ा सा भी एज हो गया है ज़्यादा, तो आपके लिए थोड़ा सा हो सकता है सरकार रिलैक्सेशन दे दे, है ना। लेकिन दोस्तों सरकार है, यह कुछ भी कर सकती है। लेकिन एक छोटा सा नोटिफिकेशन था जो आपके लिए लाना ज़रूरी था, तो हमने दिया आपको। अगर आपको अच्छा लगे दोस्तों तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, उन दोस्तों को भी बताइए जो थोड़े से ओवर एज हो चुके हैं, है ना। चलिए दोस्तों, धन्यवाद।